यार मैं इतना दुखी हूं ना, क्या बताऊं आप लोगों को। लगता है इस देश में मुसलमान होना गुनाह हो गया। इसी बात पे आप लोग मेरी दर्द भरी जरा शायरी तो सुन लीजिए। नफरतों का असर देखो ईंधन का बंटवारा हो गया, नफरतों का असर देखो ईंधन का बंटवारा हो गया, एलपीजी हिंदू और सीएनजी मुसलमान हो गया। ये पेड़ ये पत्ते ये शाखें भी परेशान हो जाएं अगर सिलेंडर भी हिंदू और मुसलमान हो जाएं। Coimbtore में kottai esawaran मंदिर है एक, उसके बाहर सुबह सुबह 4 बजे के करीब मारुति 800 वाली जो कार होती है उसमें ब्लास्ट हो गया। कब? दीपावली से एक दिन पहले। तमिलनाडु पुलिस ने कहा कि गाड़ी में जो सीएनजी वाला सिलेंडर होता है वो एक्सीडेंटली ब्लास्ट हो गया होगा, जिसके कारण ये घटना हुई है, घबराने की कोई बात नहीं है। फिर भाजपा के के अन्नामलाई ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसे टेररिस्ट अटैक बताना शुरू कर दिया और मुबीन भाई के फोन के स्टेटस का स्क्रीनशॉट लिया जिसमें लिखा था कि अगर मैं मर गया तो मेरी गलतियों को माफ कर देना, मेरी कमियों को छुपाना और मेरे जनाजे में आना और दुआ पढ़ना। और अन्नामलाई जी ने कहा कि ये वाला जो स्टेटस का स्क्रीनशॉट है ये पुलिस के अधिकारियों के पास भी है। तो अरे अन्नामलाई जी, ये भी तो हो सकता है कि जुबीन भाई की कोई बकरी उनके मैसेज का रिप्लाई नहीं कर रही हो इंस्टाग्राम पे,
खत्म, बाय बाय, टाटा।
इसलिए बेचारे वो सैड शायरी लगा रहे हो। पर नहीं, आपको तो इस घटना की जांच एनआईए से ही करवा के चैन मिलेगा। और इनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो लोग थे वो खोज खोज के खबरें निकालने लगे। मुबीन भाई के घर के पास लगे सीसीटीवी कैमरे की फुटेज आ गई जिसमें दिख रहा है कि भाई ये बेचारे मुबीन भाई और उनके साथी जो हैं रात को सिलेंडर निकाल के गाड़ी में रख रहे हैं बड़ी मेहनत करते हुए। अब ये लोग जो टेररिस्ट अटैक टेररिस्ट अटैक चिल्ला रहे हैं, वे ये क्यों नहीं समझते कि यार ये भी तो हो सकता है कि अगले दिन दीपावली थी। मुबीन भाई और उनके अन्य साथियों ने सोचा होगा कि यार कल तो सब बिजी हो जाएंगे हिंदू, हैप्पी दीपावली का रिप्लाई तक नहीं करेंगे व्हाट्सएप पे, तो क्यों ना चल के सुबह सुबह हैप्पी दीपावली इन एडवांस बोला है सबको। फिर कुछ लोग कहेंगे तो हैप्पी दीपावली विश करने सिलेंडर लेके क्यों जा रहे थे, क्योंकि घटना स्थल से एक और सिलेंडर बरामद हुआ है जो बड़ा था, शायद 35 किलो वाला था, जो ब्लास्ट नहीं हुआ था, और साथ में मार्बल और नेल्स यानी कील भी बरामद हुई है। ये सब बम बनाने में यूज होता है, ऐसा इस्लामोफोब्स का कहना है। तो अबे भाई ये भी तो हो सकता है कि मुबीन भाई ने सोचा हो कि यार दीपावली है, किसी हिंदू के घर पे गैस खत्म हो गई होगी तो वो बेचारा खाना कैसे बनाएगा, तो चलो मैं अपना ये बड़े वाला सिलेंडर उन्हें दे देता हूं। हो सकता है कि नहीं, अब भलाई का जमाना भी नहीं रहा यार। जो सोच रहे होंगे कि कील क्यों थी, तो भाई पंचर कैसे होता है गाड़ियों में, क्या पता उनके किसी दोस्त का पंचर लगाने का बिजनेस हो और उसका काम बढ़ाने को मुबीन भाई कील गिराने जा रहे हो रास्ते पे। अरे भाई पंचर लगाने के लिए पंचर होना भी तो चाहिए, इकोनॉमी की समझ तो है नहीं तुम भक्तों को। भाई कोई जीडीपी बढ़ाने जा रहा उससे भी समस्या तुम लोगों को है। फिर कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई मुबीन भाईजान के शरीर पे भी बहुत सारा पोटास लगा हुआ था, तो हाँ भाई लगा हुआ था, और क्यों लगा हुआ था वो मैं बता देता हूँ। भाई पटाखे बैन थे दीपावली पे, तो मुबीन भाई ने सोचा होगा पटाखे फोड़ने पे बैन है, खुद को फोड़ने पे तो नहीं है बैन। नहीं मतलब क्रैकर्स बैन था, सुसाइड बॉम्बिंग थोड़े ना बैन की थी किसी ने। और क्या पता मुबीन भाई जो है वो खुद का जेंडर ही क्रैकर या बम आइडेंटिफाई कर रहे हैं और उन्होंने सोचा हो कि भाई मैं ही फट जाता हूं। अब क्या चाह रहे हो, कोई बेचारा माइनॉरिटी अपना जेंडर भी ना चूज कर पाए। हो सकता है उनका जेंडर ही बम हो, होता है ना, I identify myself as bomb हो रहा उनके मन में उस दिन।
समझते क्यों नहीं हो आप लोग? अब जो सोच रहे हैं कि मुबीन भाई को क्यों इतनी चुल थी दिवाली मनाने की, तो शायद आप लोग भूल गए हो, तो मैं आपको याद दिवा दूं, ये वो देश है भैया जहां की दीपावली में अली होता है और हमारे देश में गंगा जमुना नाम की संस्कृति बहती है। और ये एनडीटीवी वाले जिनके नाम के आगे आर लगा रहता है, वो क्या लिख रहे हैं भैया? वो लिख रहे हैं कि भाई मुबीन भाई के घर से लो इंटेंसिव एक्सप्लोजिव मटेरियल जिसमें potassium nitrate, aluminium powder, charcoal और सल्फर भी मिला है, जो देसी बम बनाने के काम आता है। अबे इस्लामोफोबो, ये भी तो हो सकता है कि मुबीन भाई केमिस्ट्री के स्टूडेंट हो या उनके अंदर इंटरेस्ट डेवलप हो गया हो केमिस्ट्री पढ़ने का, और अभी हाल ही में कुछ लोगों को नोबेल प्राइज मिला है, तो भाईजान ने सोचा हो कि भाई अगला नोबेल प्राइज केमिस्ट्री में देश के लिए मैं लेके आऊंगा, या फिर मेक इन इंडिया की सोच के कुछ स्टार्टअप प्लान कर रहे हो भाई। तुम्हें कैसे पता कि भैया वो बम बनाने के लिए रखा हुआ था रॉ मटेरियल? कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई मुबीन भाई की गैंग के कुछ लोगों को आईबी की इंफॉर्मेशन के बेसिस पे एनआईए ने 2019 में श्रीलंका में जो ईस्टर बॉम्बिंग्स हुई थी उसके बाद इन लोगों को आईएसआईएस से संबंध के आधार पर गिरफ्तार किया था। ऑफिशियल्स का कहना है कि ये आईएसआईएस रेडिकलाइज्ड ग्रुप था जो पहले लश्कर तैयबा से जुड़ा हुआ था पहले। तो भाई ग्लोबलाइजेशन के इस दौर में अब इस देश में एक बेचारी minority, sorry persecuted minority foreign देशों में फ्रेंड्स भी नहीं बना सकती। मतलब यार फॉलोवर ही तो है, माइनॉरिटी ये भी डिसाइड नहीं कर सकती कि किसे फॉलो करना और किसे नहीं। और यार आईएसआईएस से संबंध है तो क्या ही हो गया, तुम लोग तो वसुधैव कुटुंबकम वाले हो ना। फिर ये देश विदेश क्या है भैया इसमें अंतर? कुछ लोग मुबीन भाई एंड गैंग को रोहिंग्या बताने लगे, नॉन लोकल बताने लगे कि ये बाहर से आके बसे हुए हैं भैया। अबे यार आप लोग एक बार मुबीन भाई की शक्ल देखो, ये जूम करो, देखो गौर से, मतलब चेहरे से ही बंदा तमिल कल्चर की वाइब्स नहीं दे रहा क्या तुम्हें? देखो ये आंखें देखो, क्या तुम्हें इनमें एकदम ओरिजिनल द्रविड़ फीचर्स नहीं दिख रहे क्या आपको? मतलब जो पेरियार की कल्पना थी कि भाई ऐसा द्रविडियन कल्चर है हमारा, ऐसा द्रविड़ होना चाहिए जिसमें आर्यन रेस का कुछ भी ना हो।
गजब बेइज्जती है।
अबे भाई असली तमिल कल्चर में लोग ऐसे ही दिखते हैं, बाकी जो आप लोगों को लग रहा है नहीं हमने तो दूसरे वाले देखे हैं, तो भाई वो असली तमिल कल्चर नहीं है, वो तो आर्यंस ने इन्वेड कर दिया था इसलिए वैसे हो गए हैं। असली तमिल कल्चर जो है मुबीन भाई के मुंह से दिख रहा है। फिर कुछ लोग कह रहे हैं कि भैया बम बनाने का माल मुबीन भाई ने ऑनलाइन मंगवाया था, तो भाई इसमें भी दिक्कत है क्या तुम्हें? डिजिटल इंडिया में हिस्सा नहीं ले सकता एक भाईजान? मतलब यार देख लो कितने बायस्ड हो तुम लोग एक माइनॉरिटी के लिए। एक बेचारा माइनॉरिटी ऑनलाइन बम बनाने का माल मंगाता है तो भी दिक्कत है तुम्हें। अबे भाई डिजिटल इंडिया, डिजिटल इंडिया तुम ही तो कहते हो, अब ये डिजिटल हो रहे हैं तो उसमें भी समस्या। और यार इसमें modi जी की गलती नहीं है क्या भाई? के अन्नामलाई जी भाई उन्होंने हर घर सिलेंडर दिया ही क्यों, इतना इजी क्यों कर दिया रसोई गैस मिलना कि बंदे को दो दो मिल जाए? भाई modi जी अगर अपनी योजना नहीं लाते तो मुबीन भाई तो मस्त चूल्हे की रोटी खाते थे। अब गैस की उन्हें पसंद ना आई हो तो हो सकता है सोचा इसका कुछ फ्रूटफुल कर लेते हैं और फट गए भाईजान हैं। फिर खबरों में आ रहा है कि भाई मंदिर के आसपास कहीं पुलिस का बैरिकेड लगा था जिससे बचने की कोशिश कर रहे थे मुबीन भाई और उनकी टीम, तभी सिलेंडर फट गया। तो भाई यार तुम ये बताओ कि पुलिस को और कोई काम धाम नहीं है क्या कि सुबह सुबह बैरिकेड लगा के खड़े हो जाते हैं कहीं भी? डरा दिया ना मुबीन भाईजान को, बेचारा माइनॉरिटी था, एंजाइटी फील होने लगी होगी, एंजाइटी अटैक आने लगे होंगे, डर के मारे फोड़ दिया हो, ये भी तो हो सकता है भाई, हो तो सकता ही है।
और तमिलनाडु पुलिस जो पहले कह रही थी कि सीएनजी वाले सिलेंडर में एक्सीडेंटली आग लगने के कारण ये हुआ है और ये कोई सुसाइड अटैक नहीं है, वो भी अब खोज खोज के चीजें निकाल ली और मजबूरी में ही सही सच स्वीकार कर रही है कि भैया था तो सुसाइड अटैक ही। तो भाई अब इस देश में माइनॉरिटी अपने प्राइवेट कार में बैठ के जिहाद भी नहीं कर सकता। ये कैसा समाज बना दिया है हम लोगों ने जहां जिहादी को जज किया जा रहा है। जो फिदाइन हमले में निकल गया वो तो गया, लेकिन इस प्रकार की फिजूल बातें करके ये देश, ये समाज लाखों करोड़ों जिहादियों को ट्रॉमा और एंजाइटी क्यों दे रहा है? मेरा मन बड़ा व्यथित है। क्या हम डिप्रेशन मुखी समाज बनते जा रहे हैं? यार मेरे को तो समझ ही नहीं आ रहा कि ये कैसा देश बना रहे हैं हम। लाओ रे तौलिया लाओ यार, आंसू नहीं रुक रहे।